बच्चों, आज हम परिवेश पुस्तक से पाठ तीन पतंग और गुब्बारा कहानी को पढ़ेंगे। इसके लेखक डॉक्टर मधु पंत जी है। मधु पंत जी की अधिकतर कहानियाँ काल्पनिक और संवाद लेखन प्रक्रिया पर आधारित है। इससे पहले वाले पाठ यानी बस्ता और जूता में आपने देखा ही होगा किस तरह बस्ता और जूता आपस में संवाद कर रहे हैं। पतंग और गुब्बारा कहानी में आप देखोगे कि किस तरह पतंग और गुब्बारा हवा में उड़ते हुए एक दूसरे से संवाद एवं वाद विवाद करते हैं। तो बच्चों, इस कहानी को ध्यान से सुनिए एवं उससे मिलने वाली महत्वपूर्ण शिक्षा को अपने जीवन में ग्रहण करिए। कहानी इस तरह से है। रंग बिरंगी पतंग इतराती, बल खाती, मुस्कुराती आसमान में ऊंची उड़ रही थी। इतनी ऊंचाई पर अपने आप को देखकर वह फूली नहीं समा रही थी। वाह, मैं इतना ऊंचा उड़ सकती हूँ, यह सोचकर वह झूम उठी, यानी नाच उठी खुशी से। उड़ते उड़ते जब उसने नीचे झांका तो उसे बड़ी ज़ोर से हंसी आ गई, क्योंकि उसे नीचे खड़े सारे बच्चे छोटे छोटे दिखाई दे रहे थे। वह रहा संदीप, देखो मेरी डोर थामे ज़मीन पर खड़ा ऐसा लगता है मानो एक चीता हो। खिलखिलाते हुए वह स्वयं से बोल उठी। तभी उसे एक आवाज़ सुनाई पड़ी, अरे तुम अपनी ऊंचाई देखकर इतनी खुश क्यों हो? जानती हो, चीता कहकर तुम जिसकी खिल्ली उड़ा रही हो उसी के हाथ में तुम्हारी डोर है। पतंग ने पलटकर गुस्से से देखा, गैस से भरा एक गोल मटोल गुब्बारा उड़ते उड़ते उसके पास आ गया था। उसके धागे का दूसरा सिरा गुब्बारे वाले या किसी बच्चे के हाथ से छूट गया था। धागा नीचे लटका हुआ हवा में झूल रहा था। हंसते हंसते पतंग बोली, ओ गुब्बारे, पहले तुम अपनी कटी हुई पूंछ को तो देख लो। किसने मजाक उड़ाया? पतंग ने, कि उसकी लटकते हुए जो धागा है उसे पूंछ कहते हुए बोली कि अपने पूंछ को तो देख लो, कटी हुई पूंछ को। पूंछ यानी नीचे लटकता हुआ धागा। ऐसा कहकर उसे उस पर मजाक उड़ाने लगी और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। गुब्बारा बोला, अरे पतंग रानी, जरा तुम ऊँचा उड़ ली तो अपना रंग दिखा रही हो, परंतु तुम्हारे ऊँचे उड़ने में तुम्हारा कोई कमाल नहीं है। कमाल तो है तुम्हारी पूंछ यानी डोर का, जिससे तुम बंधी हो। बच्चों, आपने देखा है ना, पतंग उड़ाते समय पतंग का डोर बच्चे के हाथ में होता है, या अगर आप उड़ाते हो या कोई भी उड़ाता है तो उसका डोर उस किस जो उसे उड़ा रहा है उसके हाथ में होता है। तो गुब्बारे ने उसे यही कहा, जिसके सहारे तुम उड़ रही हो, मुझे तुम्हारी तरह किसी सहारे की ज़रूरत नहीं है, भले ही मेरी पूंछ कटी है। ठीक है, गुब्बारा एक बार आसमान में उड़ गया तो उसे किसी धागे की तो ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप उड़ सकता है। तो वही बात गुब्बारा कह रहा है, भले ही मेरी पूंछ कटी हो पर उड़ तो मैं अपने आप ही रहा हूँ। हा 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 करके वह ज़ोर ज़ोर से पतंग पर हंसने लगा। गुब्बारे की बात सुनकर पतंग आग बबूला हो गई, मतलब बहुत अधिक गुस्सा हो गई। बोली, जिसे तुम मेरी पूंछ कह रहे हो वह धागा है, उसमें मांझा लगा है। पता है बच्चों, यह मांझा कैसे बनता है? सुनो, इसे बनाने के लिए कांच को महीन पीसकर, कांच, ठीक है, कांच जो बहुत ही खतरनाक होता है, उसी को महीन पीसकर गोंद की सहायता से धागे में लगाते हैं। गोंद यानी गम की सहायता से धागे में लगाते हैं, जिसके कारण मांझे के धागे में इतनी धार आ जाती है कि वह दूसरे धागों को काट सकता है। ठीक है, और पतंग बोलती है, मेरा मांझा इतनी धार वाला है कि कोई डोर मेरे आगे टिक नहीं सकती, मैं तुम्हारी डोर को भी काट सकती हूँ। यानी जो गुब्बारे के नीचे जो डोर लटक रहा था, तो पतंग बोल रही है कि मैं तुम्हारी डोर को अपने मांझे से काट सकती हूँ, और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती है। क्या तुम नहीं जान, फिर गुब्बारा कहता है ज़ोर ज़ोर से हँसते हुए, क्या तुम नहीं जानती कि किसी धागे को काटने के लिए दोनों धागों का तना हुआ या होना चाहिए, तना हुआ मतलब स्ट्रेट होना चाहिए, टाइट होना चाहिए। मेरे धागे की तरह लटका हुआ नहीं। गुब्बारे का धागा तो नीचे हवा में झूल रहा है, वो तो स्ट्रेट खड़ा हुआ नहीं है जो उसे वो मांझे से काट सकती है। ठीक है, मेरी पूंछ कटी ही सही पर तुम उसका बाल भी बांका नहीं कर पाओगी, गुब्बारा कहता है, क्योंकि वह तो हवा में झूल रही है। गुब्बारे ने हंसकर अपना मुँह खोला और ज़ोर ज़ोर से हा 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 करके हंसने लगा। फिर पतंग चिढ़ कर बोली, तुम्हें भी ज़्यादा डींग मारने की ज़रूरत नहीं, मतलब अपनी तारीफ़, अपनी प्रशंसा करने की ज़रूरत नहीं है। जब तुम्हारी हवा निकल जाएगी तुम भी भीगी बिल्ली बन जाओगे। गुब्बारा हंसकर बोला, बहन, हम दोनों ही हवा पर निर्भर है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मेरे भीतर भरी गैस चारों ओर की हवा से हल्की है। गुब्बारे के अंदर जो हवा भरी है यानी गैस भरी है वो चारों ओर की हवा से हल्की है, इसलिए मैं हवा में वैसे ही तैर रहा हूँ जैसे पानी में हल्की चीज़ तैरने लगती है। पर तुम्हारे उड़ने के लिए, गुब्बारा कहता है, यानी पतंग को उड़ने के लिए हवा ही तुम्हारी मदद करती है। पतंग अभी भी हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। बोली, मैं कैसे विश्वास करूं कि मुझे हवा उड़ाती है? मुझे तो वह डोर उड़ाती है जिसके सहारे मैं बंधी हूँ। पतंग को अभी भी लगता है कि वह डोर के सहारे उड़ती है, ठीक है, उसे हवा की ज़रूरत नहीं। उसका दूसरा सिरा तो नीचे खड़े संदीप के हाथ में है जो झटके दे देकर मुझे उड़ा रहा है। गुब्बारा मुस्कुराता हुआ उसे फिर समझाता है और कहता है, पर क्या तुम्हें पता है कि संदीप के झटके देने पर क्या होता है? हवा में हल्के और भारी दबाव के दो क्षेत्र बन जाते हैं जिसके कारण तुम्हें उड़ान लेने में मदद मिलती है। ठीक है, हल्के और भारी दबाव। यह सुनकर पतंग सोच में पड़ गई। गुब्बारा फिर बोला, और जहाँ तक डोर का सवाल है, हम दोनों ही डोर से बंधे हैं। हम दोनों का उद्देश्य भी एक ही है, बच्चों को खुश करना। रंग बिरंगी पतंग, हवा या गैस से भरी रंगीन गोल मटोल गुब्बारे बच्चों को समान रूप से भाते हैं। पतंग बोली, हाँ गुब्बारे भाई, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मुझे समझ में आ गया कि मैं गलत थी। फिर दोनों खुश होकर आसमान में उड़ने लगे और हंस हंस कर बातें करने लगे।
हेलो बच्चों, तो आपको इस कहानी यानी पतंग और गुब्बारा कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से बच्चों दो विशेष शिक्षा हमें मिलती है। वह यह है कि हमें कभी अपने ऊपर घमंड नहीं करनी चाहिए। हमेशा परस्पर एक दूसरे से प्रेम भाव रखनी चाहिए और मिलजुल कर रहना चाहिए और अपनी डींगे, अपनी तारीफ़, अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं बखान करनी चाहिए। जिस तरह पतंग ऊंची उड़ान उड़कर वह यह भूल जाती है कि उसे उड़ाने के पीछे संदीप और डोर का भी हाथ है। वह ऊंची उड़ान उड़कर नीचे के सभी लोगों को अपने से तुच्छ यानी छोटा समझने लगती है। तो बच्चों, अगर आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करते हो, ऊंची बुलंदियों को प्राप्त करते हो, अपने लक्ष्य तक पहुंच जाते हो, तो आपको यह नहीं भूलना चाहिए कि आपको उस बुलंदी तक, उस ऊंचाई तक पहुंचाने में आपके माता-पिता और भी ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने काफ़ी मेहनत की है आपको उस बुलंदी तक पहुंचाने में। तो बच्चों, आप उस बुलंदी पर पहुंचकर कभी भी अपने ऊपर घमंड मत करना, परस्पर प्रेम की भावना और एकता की भावना बनाए रखना। और बच्चों, अपने ऊपर कभी अपने गुणों की या अप, आपने अगर कोई बहुत अच्छा कार्य कर लिया है तो उसकी बखान स्वयं अपने मुख से करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अच्छा कार्य किए हो तो उसकी बखान यानी उसकी प्रशंसा ज़रूर एक न एक दिन होगी। आपको अपने मुंह मिट्ठू बनने की ज़रूरत नहीं है, यानी आपको अपनी प्रशंसा स्वयं करने की ज़रूरत नहीं है। तो बच्चों, इस पाठ को आप दोबारा एक बार फिर से दोहराइए यानी पढ़िए और फिर से समझिए। ओके, धन्यवाद।